नमस्कार दोस्तों कैसे आप सब दोस्तों आज मैं आपको प्रश्णा वाली एक पॉइंट चार का कोशन नमबर तीन बताऊंगा ठीक है सबसे पर आएक कोशन पढ़ते हैं कोशन क्या कहता है आपसे यहाँ पर देखिए कुछ वास्तिवी संख्याएं के दस्वलब परसाड नीचे दिये गए हैं ठीक है परतियक इस्तिती के लिए निर्धारित किजिए कि या परिमे संख्या है या नहीं यदि या परिमे संख्या है और P by Q के रूप में है तो Q के अभाज गुनन खंडाओं के बारे में आप क्या कह सकते हैं देखिए, question आपसे क्या कह रहा है, question आपसे कह रहा है, पहले पाचाण ये, इसे पाचाण ये, इन सब संख्या को, ये परिमे संख्या है या नहीं, ठीक है, अगर दोस्तों, परिमे संख्या निकल गया, और उसे आप P by Q के रूप में लिख देते हैं, तो आप Q के अभाज, ये, बारे में आप क्या कहेंगे, इसको भी आपको बताना है, ठीक है, दोस्तों, आई, question solve करते हैं, यहाँ पर देखिए, 43.123456789, ये है आपका, ठीक है, आई, इसे solve करते हैं, दोस्तों, यहाँ पर आप देखिए, सबसे पहले आप परिमे और और परिमे संख्या को समझ परिमे क्या होता है, और परिमे क्या होता है, आपने पढ़ा होगा, जिस संख्या को आप पी बटा क्यू के रूप में लिख देते हैं, उसे परिमे संख्या कहते हैं, लेकिन यहाँ पर मैं परिमे संख्या में जाकर आपको दो बात बता होंगा, जिससे आप अच्छे से ध संख्या है 3,2। दोस्तों जब आप से मसमें भागिये जिते संख्या में और 10 मंदल के बाद संख्या कट जाता वा परदीख्या होगा यहाँ. लाफमनाट दस आपका कट गया दोस्तों अगर दसमलब के बाद जो है संख्या कट रहा है ठीक है तो क्या होगा परिमे संख्या होगा अब देखिए एक और बार बताते आपको दोस्तों आप की संख्या में भाग देते हैं मान ले जी संख्या है दो बटा तीन है ठीक है दोस्तों आप त 3-2 में भाग दीजें, 3-1 तीन, नहीं नहीं, पहले पॉइंट दीजें, 0-3-28, बच्चे का यहां पर 2, फिर आपका 0 आ जाएगा, 3-48, फिर आपका यहां यहां पर 2 आ जाएगा, मतलब यहां पर आपका भाग जो है, यह भाग चलते रहेगा, आप देते रहेंगे, यहां प के बात जो है अगर संख्या रिपीट हो रहा है ठीक है रिपीट हो रहा है तो वह परिमे संख्या होगा यहां पर 6 6 6 6 रिपीट हो रहा है मतलब यह क्या है दो बटा 3 एक परिमे संख्या है दो बात याद रखें दस्मलब के बाद अगर कट रहा है परिमे संख्या होगा दस् दोस्तों यहाँ पर देखिए अगर आप किसी संख्या में भाग देते हैं और भागपल आता है दस मलब 02 002 00002 तो यह क्या होगा दोस्तों यह एक और परिवे संख्या होगा क्योंकि यहाँ पर जो है यहाँ पर 210 है यहाँ पर非常的 000 नहीं हो रहा है मतलब यह क्या एक और परिमया संख्या है अगर यहाँए इसिता अब आई और से होगा संख्या कर दो अब आर्या करते हैं कोर्शन को भ्याओं से समझें यहाँ पर देखिया 43.1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 पर जाकर कट गया है मतलब परिमे संख्या है ठीक है यह क्या बजाएगा आपका परिमे संख्या हो जाएगा एक नमबर देखिए परिमे संख्या हम लिख देंगे परिमे संख्या ठीक है परिमे संख्या यह आपका हो जाएगा देखिए परिमे संख्या को हम P बटा Q के रुप में लिखते हैं तो ब्राकेट में P बटा Q लिख देते हैं बराबर बराबर आपका क्या हो जाएगा यह जो आपका संख्या है इसको आप लिख दीजे 43 ठीक है दसवलब, एक, दो, तीन, चार, पान, छे, साथ, आठ, नौ एक, दो, तीन, चार, फान, छे, साथ, आठ, नौ ठिक है, बाटा दोस्तों अब यहाँ पर दिखे इस दसवलब को हम उड़ा देंगे उड़ा दिये, तो क्या होगा? देखिए, दस बलब खतम होगा, तो दस बलब के बाद जितना संख्या है, उतना 0 नीचे आ जाएगा एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, नो संख्या है, या नीचे आपका नोठो 0 आ जाएगा यहाँ पर देखिए, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, जीरो आ गया, और यहाँ पर एक हम लिख दिए, टिक है दोस्तों यहां पर दिदि कि यह जो आपका साजन ओंधा लिख दकेऊ एक दो तीन चार पांट आट नो लिख makers in 1234567089 10 मतलब यहां पर दो यहां पर जो सख्ण है उसको यहां पर लिख देना है रिकेंग और नीचे को को एक काम करना है नीचे क्या करना है यहां पर देखिए एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ लोठो जीरो है और एक है यानि कि हम दस पर पाबर नौ लिख सकते हैं इसमें कोई प्रोब्लम नहीं है ठीक है अब देखिए दोस्तों यह संख्याय इसको आप फिर से लिख यह आपनाा है फिर लिख सकते हैं जरू लिख सकते हैं तो हम 10 को लिख देंगे दो पांच और आपका नौ है दोस्तों अपना को संख हो चुका है ठीक है अब देखिए आपको ना आगे कुछ काम करना है ठीक है आगे आपका question जोड़े यह solve हो चुका है यहां तक हमारा हो गया अब देखिए यहां के बाद आपको नीचे कुछ बाद लिख देना है ठीक है? आपको question में कुछा गया है Q के अभाज गुनान खंड़ों के बारे में आप क्या का सकते हैं? यहां Q कांसा है? रोचन नो है ठीक है और ऊपर वाला P है तो यहां पर आपको कुछ बादो लिख देना है यहां पर जगार नहीं है तो मैं इधर लिख देता हूँ ठीक है तो नीचे आपको लिखना है यहां ठीक है यहां क्यू का ओभाज गुनान खंड़? गुनन खंड यहां Q का अभाद गुनन खंड पी दो तथा पांच के रूप में है यह बात आपको लिख देना है यहां Q का अभाद गुनन खंड दो तथा पांच के रूप में है यह आपको निचल लिख देना है यहांकि आपको दो और पांच सीधा सीधा नजर आ रहा है गर दोस्तों आई हैंक दूसरा तुसरा को अभ़ाद समय जेगा यहाँ पर देखिएगा दूसरा कोशन क्या है इसे देखिए जीरो पॉँट यहां पहें द१स मलब एक दो जीरो एक दो डबल जीरो एक दो तीन्ठो जीरो एक दो चाथ जीरो इस तरह से आपका चलता यहां पर देखिए आपका जो संख्या है यह संख्या चलते जारां चलते जारा है मतलब कटा आपका यह संख्या अगधा दूसरा बाद यहांपर आपकर तीन जुरों आगया यहांपर आपकर चार जुरों आगया दोस्ता न्मज़ करते हैं यह अव्ह पर दिखिए Hilema 43 एक दो तीन चार पॉछ zur Exp Iग浯 है अब इसे सफित करेंगे देखिए यह संछा लेक देखिए दोस्तों यहां पर आपका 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 जो यह संचना यह परीमे संचаствौ ने परिमेशन क्या P बटा Q बराबर देखे 43 है 43 लिख दिये पॉइंट एक दो तीन चार पॉँँच छे साथ आठ नो है एक दो तीन चार पॉँच छे साथ आठ नो है ठीक है और इस पर आपका रेकरीन है ठीक है दोस्तों इस रेकरीन को न हम नहीं दिखेंगे यहां पर ठीक है इसको महटा देते हैं इसको नहीं लिखते हैं आपको ठीक है और दसमलाब है इसको उड़ा देंगे यहां पर देखें तो चूंकि आपका यहां पर रेकरीन है ना तो यहां पर आपका जीरो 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 नहीं आएगा बल्कि एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो नौ अठो नौ आज आएगा नौ संख्या पर रेकरी है ना तो नौ आपको यहाँ पर नौ आज आएगा तो तो दो तो तो तीन तो चाटो पांच चोटो चौटो साथ गो आट गो नो और देखिए उपर आपको मैंने कर देना है मैंनिस का करना है 20 वल्पकी 20 पार जो संख्या है क्या है 43 है मैनस 43 आपको यहाँ पर कर देना है ठीक है दोस्तों यहाँ पर जो घटा कि आएगा उसको आपको लिख देना है अक्षे से यहाँ पर देखिए घड़ाते हैं तो 9 में 3 गया 6 हो गया ठीक है और 8 में 4 गया 4 हो गया आपका पांकी 7 है 6 है 5 है 4 है 3 है 2 है 1 है 4 3 है यह लिख दिए ठीक है और नीचे आपका जो है ना नीचे 9 9 9 9 9 आपको लिख देना है 1 2 3 4 5 6 7 8 9 लिख जिए अब देखिए हमारा कोस्तन सल्भ हो गया अब आपको यहाँ पर एक बार लिख देना है क्या लिखना है दोस्तों क्या यह जो संख्या है यह संख्या आपको इसका जब आप अभाज गुनानखन निकालेंगे तो क्या यह संख्या दो और पंच के रूप में आएगा नहीं आएगा बिल्कुल भी नहीं आएगा तो हम लिख देंगे यहां ठीक है यहां नीचे आपको लिखना है क्यों का औभाज गुनानखंड दो तथा पाँच के रूप में नहीं है ये बात आपको लिख दना है question आपका solve हो चुका है thank you